Hello everyone, स्वागत है आपका आज के हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं slone infosystem ipo के subscription status and updated GMP के बारे में। हमने इस आईपीओ से रिलेटेड एक डिटेल वीडियो भी बना रखी है जिसमें हमने कंपनी के बारे में जाना था, कंपनी क्या काम करती है, इसके प्रोडक्ट क्या है। फिर इसके अलावा हमने इस कंपनी के फाइनेंस के बारे में बात की थी, इसके केपीआई फैक्टर के बारे में बात की थी, इसके gmp और जो भी नेगेटिव एंड पॉजिटिव पॉइंट थे उनको कंसीडर करते हुए हमने एक डिसीजन लिया था। तो आज ये वीडियो उस डिसीजन को या तो कंटिन्यू करेगी या फिर चेंज करेगी, जो हम इस वीडियो के लास्ट में देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और अगर अभी तक किसी ने वो डिटेल वीडियो नहीं देखी है तो मेरा आपको सबसे पहले यही सजेशन होगा कि आप जाकर सबसे पहले वो डिटेल वीडियो देख लें, ताकि आपको कंपनी का एक ओवरऑल व्यू पता चल जाए और आपके उसके जो भी नेगेटिव एंड पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उन सारे पॉइंट्स के बारे में जानकारी हो जाए और आपको डिसीजन लेने में आसानी रहे कि क्या आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना है या नहीं। उस वीडियो का लिंक या तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी या फिर आप उसे एंड स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, वहाँ से जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले चलते हैं इस आईपीओ के सब्सक्रिप्शन स्टेटस पे। डे वन यानी 3 मई 2024 को जो इसका सब्सक्रिप्शन स्टेटस था वो था एनआईआई में 7.15 से ओवर सब्सक्रिप्शन और रिटेल का था 34.09 से ओवर सब्सक्रिप्शन। डे टू 6 मई 2024 यानी कि जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका करंट सब्सक्रिप्शन स्टेटस चल रहा है वो चल रहा है एनआईआई का 8.66 से ओवर सब्सक्रिप्शन और रिटेल का चल रहा है 41.3 से ओवर सब्सक्रिप्शन। अगर हम नंबर्स ऑफ शेयर्स की बात करें कि कितने शेयर्स ऑफर किए गए हैं और कितने शेयर्स के लिए बिड आई है तो हम वो भी देख लेते हैं। जैसे कि जो मार्केट मेकर है उनके लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो 70,400 के शेयर्स ऑफर किए थे और उतने की ही बिड है। एनआईआई के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं 6,64,000 के और जो बिड आई है वो आई है 57,47,200 की, यानी कि 8.66 से जो एनआईआई कैटेगरी है वो ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। और जो रिटेल है उनके लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं 6,65,600 के और जो बिड आई है वो आई है 2,75,24,800 की, यानी 41.35 से जो रिटेल कैटेगरी है वो ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। तो अगर हम एक अजम्पशन लेके ये आईपीओ का जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस है कितना जा सकता है तो वो भी एक बार हम अजम्पशन लेकर देखते हैं। जैसे कि जो मैक्सिमम लोग होते हैं वो क्या करते हैं, जब आईपीओ क्लोज होने वाला होता है, जैसे कि आईपीओ कल 7 अप्रैल, अ, मई को क्लोज होने वाला है, तो जो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, जब 3 से 5 बजे जब आईपीओ क्लोज होगा तो जब मैक्सिमम लोग अप्लाई करते हैं। तो अगर किसी का भी सब्सक्रिप्शन स्टेटस 5 चल रहा होता है तो 10 चल जाता है, 10 चल रहा होता है तो 100 चल जाता है, 100 चल रहा होता है 300 के पार चल जाता है। डिपेंड करता है कि जब ये आईपीओ क्लोज हो रहा है उस समय मार्केट कंडीशन क्या है, उस समय उसका gmp क्या है और उसका सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्या चल रहा है, तो इन और उसके जो फाइनेंस है वो क्या है, तो इन सब चीज़ों पे डिपेंड करेगा कि इसका आईपीओ सब्सक्रिप्शन कितना जा सकता है। तो अभी फ़िलहाल जो चल रहा है वो रिटेल का कितना चल रहा है, थ्री फाइव का सब्सक्रिप्शन स्टेटस चल रहा है। तो अगर इसके gmp वगैरह जो इसके मैंने फाइनेंस देखे थे डिटेल वगैरह, उसके हिसाब से अगर हम इसका अंदाज़ा लगाएं तो इसका 300 के पार जाने के चांसेस है कि इसका जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस है 300 के पार तो चला ही जाएगा। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के gmp की। 3 मई 2024 को जब ये आईपीओ ओपन हुआ था, इसका जो gmp चल रहा था वो चल रहा था सिक्सटी सेवन रुपीज़ का, in terms of percentage 84.81% का। उससे पहले जो इसका gmp चल रहा था 2 मई को वो था फिफ्टी रुपीज़ का, in terms of percentage 63.29% का। तो अगर हम एक लगातार अंदाज़ा देखें तो जैसे कि 29 अप्रैल को चल रहा था thirty seven point nine seven percent का, 30 अप्रैल को 50.633 का, 1 मई को 56.96 का। तो लगातार ये क्या है, इंक्रीज में ही चल रहा है, बिल्कुल भी डिक्रीज नहीं हुआ। लगातार अगर देखें डे वाइज डे वाइज ये इंक्रीज चल रहा है। और 4 मई 5 मई को भी जो इसका gmp चल रहा था वो सेम चल रहा था, जब ये आईपीओ ओपन हुआ वही चल रहा था 84.81% का। एंड 6 मई 2024 जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका करंट gmp चल रहा है वो सेम ही चल रहा है सिक्सटी सेवन रुपीज़ का, in terms of percentage 84.81% का। तो अगर हम एक प्रॉफिट का अंदाज़ा लगाएं इससे कि अगर ये आईपीओ इसी gmp पर जो एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग है इसकी वन फोर्टी सिक्स रुपीज़ की, अगर इसी प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड होता है तो हमें कितने तक का प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे। तो जैसा कि जो इसका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है one lakh twenty six thousand four hundred का, और उस पर जो अगर हम gmp ऐड कर दें 84.81% की तो हमें लगभग 1,07,000 के आसपास का प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे अगर ये इसी प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड होता है तो। पर जो gmp वो क्या होता है, डे टू डे इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है। ज़रूरी नहीं कि आईपीओ क्लोज होने के बाद इसका जो gmp वो डिक्रीज ना हो या फिर इंक्रीज ना हो। तो ये आईपीओ वैसे तो अभी कल तक क्लोज होगा, पर अगर हमने आज डिसीजन बनाने वाले हैं कि क्या हम इस आईपीओ में अप्लाई करने वाले हैं या नहीं, तो जैसे कि जब हमने इसकी डिटेल वीडियो देखी थी तो उसमें हमने जब कंपनी के फाइनेंस के बारे में बात की थी, फाइनेंस में हमने जो इसके रेवेन्यू, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो सारे इंक्रीज में ही थे लगातार डे बाय मतलब ईयर टू ईयर। इसके अलावा हमने इसके जो केपीआई देखे थे, केपीआई में भी जो इसके, अ, return on equity, return on capital employed थे वो भी सब 15 से ज़्यादा थे, तो वो भी हमारे लिए प्लस पॉइंट थे। इसके साथ साथ जो इसका डेप्ट टू इक्विटी रेशियो था वो भी एक से कम था, तो ये भी हमारे लिए क्या थे, प्लस पॉइंट थे। तो ये सारे इसके पॉजिटिव ही पॉइंट है। और अभी फिलहाल जो इसका जो चल रहा है gmp चल रहा है 84.81%। देखिए अगर मैं आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, क्योंकि SME IPO जो होते हैं वो हायर रिस्क वाले होते हैं, तो अगर आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, 0% रिस्क लेना चाहते हैं, तब भी मैं आपको तभी सजेशन करूंगी जब किसी भी आईपीओ का gmp, जब आईपीओ क्लोज हो रहा हो उस समय उसका जब gmp चल रहा हो वो क्या चल रहा हो, 100 से ओवर चल रहा हो। पर अगर किसी का gmp 60 से कम है या फिर 60 से 100 के बीच में है तो उसमें थोड़ा बहुत तो रिस्क होता है, बाकी डिपेंड करेगा 60 से 100 के बीच में कि उसकी, अ, जब ये आईपीओ क्लोज हो रहा है या फिर जब लिस्टेड हो रहा है उस समय उसकी मार्केट कंडीशन क्या चल रही है। तो इसमें जैसे कि फिलहाल जो इसका gmp क्या है वो 84.81% यानी 100 से कम है। तो इसमें अगर हम रिस्क के फैक्टर देखें तो 20% है। ये 20% भी इसलिए है क्योंकि मान लीजिए कि जैसे कि आईपीओ 10 लिस्ट मई तक लिस्टेड होने वाला है, तो जैसे कि 7 मई से 10 मई के बीच में 3-4 दिन का डिफरेंस है, तो उस बीच में हो सकता है कि अगर मार्केट डाउन चला गया तो उसमें थोड़ा बहुत रिस्क होने के चांसेस है, अदरवाइज में कोई रिस्क होने के चांसेस नहीं है। इसलिए मैंने इसमें 20% रिस्क फैक्टर लिया है। अदरवाइज अगर जैसे कि ज़्यादा दिन का डिफरेंस भी नहीं है लिस्टेड होने में, तो हो सकता है कि हमें इसमें लॉस होने के चांसेस ना हो, इसमें मार्केट डाउन जाने के चांसेस ना हो, तो हमें लिस्ट लॉस नहीं होगा। पर अगर बाई चांस मार्केट डाउन चला गया उस समय जब ये आईपीओ लिस्टेड हो रहा है तो हमें थोड़ा बहुत रिस्क रहेगा, इसलिए मैंने आपको इसमें ट्वेंटी परसेंट रिस्क का फैक्टर बताया है। तो बाकी अब मैंने अपना फाइनल डिसीजन बता बना लिया है कि क्या मैं इस आईपीओ में अप्लाई करने जा रही हूँ या नहीं। तो जब जैसे कि हमने इसके फाइनेंस वगैरह पॉजिटिव, केपीआई वगैरह सब पॉजिटिव है और बाकी इसका जो gmp है वो 60 से तो अबव है पर 100 से कम है, तो जो 0% रिस्क वाले हैं तो वो बिल्कुल भी अप्लाई ना करें। पर अगर जो रिस्क लेने के लिए तैयार है, जैसे कि 20 से 30% आप रिस्क ले सकते हो क्योंकि इसके फाइनेंस वगैरह ओवरऑल सब अच्छे हैं। बाकी डिपेंड करेगा कि उस समय जब लिस्टेड हो रहा है मार्केट कंडीशन क्या चल रही है। तो मैं 20 से 30% रिस्क का जो रिस्क है वो लेने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि अगर मैं रिस्क नहीं लूँगी तो मुझे प्रॉफिट होने के चांसेस भी नहीं होंगे। तो अगर आप भी इतना रिस्क लेने के लिए तैयार हैं तो ही अप्लाई करें, और अगर आप रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं हैं तो बिल्कुल भी अप्लाई ना करें, क्योंकि स्टॉक मार्केट में हर एक आईपीओ में एक रिस्क होता ही है। अगर आप रिस्क नहीं होगा जब उसका gmp 100% से ओवर, अगर 100% से नीचे है तो उसमें कुछ ना कुछ तो रिस्क होता ही है। तो ये रिस्क लेने के लिए मैं तैयार हूँ, तो मैं इस आईपीओ में बिल्कुल अप्लाई करने जा रही हूँ, क्योंकि बाकी सारे जो पॉजिटिव है इसके फैक्टर्स है वो सारे पॉजिटिव है। बस डिपेंड करेगा कि जब आईपीओ लिस्टेड हो रहा है उस समय उसकी मार्केट कंडीशन क्या चल रही है। तो उस बेसिस पे मैंने अपना डिसीजन बना लिया है कि हाँ मैं इस आईपीओ में अप्लाई करने जा रही हूँ। अगर आप भी इतना रिस्क लेने के लिए तैयार है तो आप इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एक बात और, जैसे कि आज जो मैंने डिसीजन लिया है अप्लाई करने का, अगर मान लीजिए कल जब तक ये आईपीओ क्लोज हो रहा है उस समय तक इसका gmp 60 से नीचे चल जाता है या फिर और भी कम हो जाता है, तो अगर मेरा जो डिसीज़न है आज उसको मुझे चेंज करने की ज़रूरत होती है, अगर मैं अपना डिसीज़न चेंज करती हूँ कि मुझे अप्लाई नहीं करना है, तो अगर ऐसा कुछ ज़रूरत होती है तो मैं आपको उसकी अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी नेक्स्ट डे पे जब ये आईपीओ क्लोज होने वाला होगा। पर अगर ऐसी कोई ज़रूरत नहीं हुई तो मैं आपको उसकी कोई अपडेशन नहीं लेकर आऊँगी। पर अगर मान लीजिए बाई चांस अगर कभी मेरा कोई डिसीजन चेंज होता है और मैं वीडियो अपडेटेड नहीं कर पाती हूँ तो मैं आपको उसको post as a community post आपको उसके थ्रू इन्फॉर्म कर दूँगी। तो उनके लिए क्या कीजिए, अपडेशनों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब तक करें, ताकि आप जब भी मैं कोई अपडेशन लेकर आऊँ या फिर मेरा कभी भी कोई डिसीजन चेंज हो तो आप उन डिसीजनों से अपडेटेड रह सकें और आप भी सही से सही आईपीओ में अप्लाई कर सकें। तो आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। And thank you so much for watching my video.